हाँ ये इंपॉर्टेंट है, इसको बच्चों को एक्सप्लेन करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हाँ कुछ इसको ग्राफिटिकल भी बता सकते हैं, डायरेक्ट भी बता सकते हैं और ग्राफ से भी बता सकते हैं। ग्राफ से क्या बताएँगे, यदि मैं बेस वन मान रहा हूँ, मान लीजिए बेस को मैंने टू माना है, तो मैं बात करूँ तो लॉग टू टू वन होता है और ज़ीरो कहाँ पे होते हैं, सब वन पे ज़ीरो होते हैं। बेस कुछ भी रहे, वन रहेगा तो ज़ीरो। लॉग टू टू की बात करूँ तो ये वन कब आएगा, जब ये टू होगा। ये कौन सी ग्राफ बता रहे हैं अपने, लॉग बेस टू की, जब बेस टू है। यदि मैं बेस थ्री की बात करूँ तो ये वन कब आएगा, जब थ्री होगा। मतलब ये ऐसे ही जाएगा और ये वन होने के लिए क्या होगा, वन तो यहाँ होगा, ठीक है, ज़ीरो से वन के बीच में लॉग टू छोटा रहेगा और लॉग थ्री, ये थ्री वाले का है। तो अब मुझे पता चल रहा है कि जो ये टू पे वन दे रहा था, तो वन से बड़े पे, यदि अल्फा वन से बड़ा है तो मैं कह रहा हूँ जिसका बेस जितना छोटा होगा वो उतना ही बड़ा वैल्यू देगा। बच्चों ग्राफ से कह देंगे, मान लीजिए ये कोई एक्स वन है, तो एक्स वन पे बात करूँ तो ये तो बेस थ्री वाला था, ये वैल्यू ये दे रहा है और ये वैल्यू क्या दे रहा है, उससे बड़ी दे रहा है। तो यहाँ पे बच्चों को ये एक्सप्लेन कर देंगे कि यदि उसके अंदर वन से ज़्यादा वैल्यू पुट किया जा रहा है लॉग में और बेस में जितनी छोटी वैल्यू होगी वो उतना ही बड़ी वैल्यू देगा। तो अब आंसर बता दीजिए, बेस में सबसे छोटी टू, उसके बाद उसके बाद सबसे छोटी क्या आएगी, ई, ई की value two point seven, three, ten, B is the ठीक है, जिसका बेस जितना छोटा वो उतना ही बड़ा वैल्यू। नेक्स्ट ग्राफिटिकल एक्सप्लेन कर सकते हैं आप इसको। इस चीज को किया किया जाए तो which of the following interval lie in the, तो पहले तो सिंप्लीफिकेशन करने का यह है कि base same one by three one by three दिख रहा है, मतलब इसको उल्टा कर दीजिए, मतलब इसको अपने क्या लिख सकते हैं, log one by three one by two plus log one by three one by five. Base same होते ही properties on log one by three और मल्टीप्लाई में कितना हो जाएगा वन बाई टेन। अब इसको बात करूँ तो मैं इसको थ्री की पावर माइनस वन लिख सकता हूँ और टेन की पावर माइनस वन, तो माइनस वन में मल्टीप्लाई होकर प्लस ही हो जाएगा। इसको मैं डायरेक्टली लॉग थ्री टेन भी लिख सकता हूँ। क्या बोलना हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ ना लॉग थ्री की पावर माइनस वन और टेन की power minus one, minus one भी इधर आएगा, माइनस वन भी इधर आएगा, दोनों मल्टीप्लाई होकर प्लस हो जाएगा लॉग थ्री टेन। अब मुझे आप बताइए इसकी वैल्यू किसके बीच में रेंज होगी, तो मैं कह रहा हूँ लॉग थ्री नाइन होता है, लॉग थ्री नाइन होता है तो टू होता है, और लॉग थ्री ट्वेंटी सेवन होता है तो थ्री होता है, तो ये टेन है तो टू और थ्री के बीच में लाई करेगा, बी इज द रिक्वायर्ड.